जिलादिकारी अपडेट 5 अप्रेल 2020 कानपुर नगर में जिलादिकारी डॉक्टर ब्रह्मदेव रामतिवारी ने निर्देशित करते हुए कहा कि 7 अप्रेल से पूर्ण रोप से लॉक डाउन रहेगा जिसके अंतरगत के वल होम डिलीवरी के माध्यम से ही लोग आवश्यक वस्तों की खरदारी कर सकते हैं सोबाद 4 बजे से 11 बजे तक आवश्यक वस्तोई खरदारी करने के लिए के वल 6 अप्रेल तक की ही छूट दी जाएगी साथ अप्रेल से पूर्ण रूप से लॉक डाउन रहेगा इस अवधी में कोई भी व्यक्ति अपने घरों से केवल मेडिकल स्टोर वा अप्रिहार स्थती में ही निकल पाएगा कल 6 अप्रेल को समस दो पहिया और चार पहिया वहन को प्रतिबंधित किया गया है मैं जिलादिकारी कानपुर नगर आप सभी नगरवासियों को यह पताना चाहता हूं कि आवस्थे बस्तों की खरीद के व्योस्था में थोड़ा सा परिवर्तन किया जा रहा है कई कोरोना पाश्टिब केस पाए जाने के बाद अब पुरे सहर में केवल होम डिलिवरी को सुनिश्चित कराने के लिए होम डिलिवरी के माध्धम से ही दिनांग 7 अप्रिल से बस्तों की आपूरती की जाएगी कल सुबह अर्थाद दिनांग 6 तारीक से यदि कोई व्यक्तिव आवस्था बस्तों की खरीद करने जाता है तो वह सोसल डिस्टैंसिंग का हसत प्रस्थत अनुपालन आवस्थ करे और पैदल ही जाए साधनों से जाना 4 पहिया 2 पहिया गाडियों से जा करके उसकी खरिदारी न करें कृपया अपने घर से हून डिलिवरी के माद्धम से ज़्यादा से ज़्यादा खरिदारी और आवस्थक बस्तों की आपूरत के लिए हाँ पूर सुनिश्चित कराएं प्रसाशन ने इसके लिए पूरी व्योस्था की है हर एरिया में दुकानदारों को चिन्मित किया गया है आप उनसे फोन के माध्यम से या पहले से बता करके नोट करा करके अपना आडर मंगा सकते हैं किन्तों दुकानों से जो है परसों से इसकी खरिदारी अभी कुछ समय के लिए नहीं की जाएगी धन्यवाद